जी नाज़रीन इस वक्त मेरे साथ एक वॉलंटियर मौजूद हैं जो कि अभी कुछ ही देर पहले आपने कैमरे में देखा होगा कि राशन भी पैक करवा रहे हैं तो आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
भाई आपका नाम?
मेरा नाम अज़न अहमद है।
तो नौजवान जो हैं इस वक्त सोते हैं आराम करते हैं लेकिन आप इस वक्त ये काम कर रहे हैं क्या कहना चाहेंगे?
सर ये एक्चुअली हमारा जज़्बा है, हम लोग क्या नाम है एक्चुअली हम लोग वॉलंटरली हम काम कर रहे हैं यहाँ पर हम लोग और हम mustahiq logo kay lia हम काम कर रहे हैं हम यहाँ पर ताकि जिन इलाकों में क्या नाम है राशन अब तक जो नहीं गया ताकि हम लोग वहाँ पर हम लोग इंशाअल्लाह राशन हम लोग पहुँचा दें वहाँ पर।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मैं आपका मेज़बान YouTuber Social Activist Chaudhry Fawad एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में एक नई स्टोरी के साथ इस वक्त मौजूद हूँ। नाज़रीन आज बुध का दिन है और सुबह के तकरीबन साढ़े तीन बज चुके हैं और आज हम अपनी खिद, आपकी खिदमत पर अब आज फिर एक मरतबा मामूर हैं। राशन ड्राइव एक मरतबा फिर स्टार्ट हो चुकी है। नाज़रीन इस वक्त एक दोस्त के घर पर हम मौजूद हैं जिनकी पुरज़ोर अपील पर हम यहाँ आए हैं। मेरी तरह के एक Social Activist हैं, एक बड़ा मुझसे बहुत ज़्यादा कहीं बड़ा जज्बा और मेरे अकब में आप उनकी एक एनजीओ का एक नाम भी देख सकते हैं जो कि अशर फाउंडेशन के नाम से है। वॉलंटियर बेसिस पे ये इलाज मुआलजा हो कराची में, अ, सिविल में, डाओ में, कहीं पर भी हो, अल्हम्दुलिल्लाह बड़े पेश पेश रहते हैं। Fahim Qasmi नाम है इनका और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़े बड़े पैमाने पे अल्हम्दुलिल्लाह ये वॉलंटियर बेसिस पे ये वेलफेयर के नाज़रीन ये काम कर रहे होते हैं। आज हम इनके घर में मौजूद हैं और नाज़रीन मैं आपको थोड़ा सा बताता चलूँ कि ये मेरे लिए नई जगह नहीं है या मेरा इनसे पहली मरतबा वास्ता नहीं पड़ा। नाज़रीन अगर आपको याद हो जब पाकिस्तान में जब लॉकडाउन लगा, बिलखुसूस कराची में जब लॉकडाउन कर दिया गया, मुकम्मल तौर पे लॉकडाउन कर दिया गया, मैं आपसे बात कर रहा हूँ 2020 में मई की। मई 2020 में जब लॉकडाउन हुआ रात के पहर में, यानी कि हम लोग अफ्तारी यहाँ अफ्तारी करके यहाँ आ जाते थे इनके यहाँ और नाज़रीन सुबह हो जाती थी हमें, लेकिन नाज़रीन हम राशन पैक करने में मसरूफ़ रहते थे। नाज़रीन यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह कंटेनर के कंटेनर उतर रहे थे, जिस तरह ये लगा हुआ है इससे डबल सेटअप था। अब ज़रा इस मर्तबा सेटअप छोटा है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जज्बात इनके जज्बात कहीं ज़्यादा ऊपर हैं। तो नाज़रीन इस वक्त कुछ वॉलंटियर्स मौजूद हैं, कुछ बच्चे जा चुके हैं, ज़रा नौजवान हैं, वॉलंटियर हैं, वो अपने घरों पे जा चुके हैं, थक गए हैं सुबह से। ये पहर आ गया है, तीन साढ़े तीन का मैंने आपको बताया टाइम हो रहा है, तो कुछ बच्चे जा चुके हैं अपने घरों को और सुबह ज़रा उन्होंने ऑफिस वगैरह ड्यूटी पे जाना था। कुछ हमारे साथ इस वक्त वॉलंटियर मौजूद हैं हमारी तरह के, तो आइए हम उनसे बात करते हैं कि वो इस पहर राशन पैक कर रहे हैं तो उनके क्या जज्बात हैं, क्या कहना चाहेंगे वो इस मामले में। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम। कैसे?
अल्लाह का शुक्र। आपका नाम क्या है?
अहमद मलिक मेरा नाम है सर।
हाँ, अहमद भाई माशाल्लाह से आप रात आप नौजवान हैं माशाल्लाह से और ज़ाहिर है स्टूडेंट भी होंगे, सुबह आपने जॉब पे भी जाना होगा और इस वक्त वॉलंटियर बेसिस पे आप ये काम कर रहे हैं, तो क्या कहना चाहेंगे?
बिल्कुल सर, हम ये इस वजह से कर रहे हैं कि रमज़ान का महीना है, रहमतों का महीना है, जहाँ से जो हमें सवाब का काम मिल सकता है हम कोशिश कर रहे हैं। और हमारे फ़हीम अंकल साहब हैं जिनके लिए हम यहाँ पर आए हुए कर रहे हैं, वो इससे अलावा भी हट के करते रहते हैं।
तो हमें भी सवाब कमाने का मौका मिला है, उन्हें भी मौका मिला है। हमने काफ़ी हद तक वर्किंग की है, हम जा जा के देख कर रहे हैं कि जो जो नीडी हैं, कुछ ऐसे होते हैं कि जो वाकई नीडी हैं लेकिन वो सफ़ेद पोश कह नहीं सकते, तो हमने वेरिफिकेशन की है जितना हमसे हो सकता था, फिर हम उनको पहुंचा रहे हैं। हम आउट ऑफ कराची भी कर रहे हैं, जहाँ जहाँ तक हमारी पहुंच हो रही है हम कर रहे हैं पूरा का पूरा।
आपका कहना है जो राशन इस वक्त पैक हो रहा है ये कराची और कराची से बाहर जा रहे हैं?
जी बिल्कुल, कराची से बाहर भी जाएगा। कराची से बाहर कुछ ऐसे इलाके हैं जो अमूमन लोग जाने से परहेज़ करते हैं और कराची में ही दे के अपने फ़र्ज़ से जान छुड़ा लेते हैं, लेकिन हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हम कराची से बाहर जहाँ असल इनके हकदार हैं उन तक पहुँचाएँ, जिन जिनकी ये अमानत है जो अल्लाह की तरफ से हमें मिली है।
फ़हीम भाई के लिए क्या कहना चाहेंगे आप? उनके इस वक्त मौजूद हैं और उनका जज्बा देखते हुए उनके उसमें आप क्या कहना चाहेंगे, क्या रिगार्ड करते
अल्लाह ताला उनको और कामयाबी अता करे, तरक्की अता करे, क्योंकि ये उन्हीं के दम से हो रहा है सब कुछ। उन्होंने हमें भी सवाब कमाने का मौका दिया और कितने मुस्तहिकीन उनकी वजह से इसके हकदार होंगे। वो एक ज़रिया बने अल्लाह की तरफ से हज़ारों लाखों घरों के तक ये पहुंचाने का। ये इस बार फ़र्स्ट टाइम नहीं हो रहा है, अराउंड पहले हम तीन से चार बार ये कर चुके हैं। लॉकडाउन में हमने इससे तीन गुना बड़ा किया था, जो हमने कहीं हाईलाइट नहीं किया था, कुछ भी नहीं किया था। हमने ग्राउंड बेसिस पे ख़ुद ही अपने दोस्तों में और अपने अज़ीज़ व अकारिब में मिल मिल के जिसको जहाँ नीड थी हमने पहुँचाया था।
हैं? बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, जैसा कि भाई ने बताया, भाई ने भी कोट किया मेरी ही बात को कि ये बात ये बता रहे हैं 2020 मई की। मेरी फ़ेसबुक पे भी इसकी तस्वीरें मौजूद हैं और मैं कोशिश करूँगा कि इसके अंदर मैं वो फुटेजेस, वो तस्वीर मैं इसके अंदर मेंशन करूँगा ताकि आप देख सकें कि अल्हम्दुलिल्लाह क्या जज्बात थे फ़हीम भाई के कि हम लोग रात को यहाँ पे आ जाते थे अफ्तारी करके और सुबह सहरी, सम टाइम तो ये हुआ कि सुबह अचानक पता ही नहीं चला काम करते हुए और अज़ान हो गई और हमने जनाब वो खजूर खा के तो हमने जनाब वो रोज़ा रखा। तो नाज़रीन, मैं एट the end यही कहूँगा कि ज़ाहिर है कि हम लोग ये फ़हीम भाई भी और मैं, हम दो हम दोनों जो हैं Social Activist हैं और ह्यूमन के ह्यूमैनिटी के लिए हम हर जगह जाते हैं। हम दीन, मज़हब, फ़िरका, कौमियत, लसानियत किसी को अहमियत नहीं देते हैं, हम इंसानियत को अहमियत देते हैं। नाज़रीन, हमारे पास आ, मतलब हर तरह का इलाज मुआलजा मतलब जो पेशेंट आते हैं, चाहे वो डायबिटीज़ के हों, चाहे वो कैंसर पेशेंट हों, चाहे वो हार्ट पेशेंट हो, अल्हम्दुलिल्लाह जितनी हमें अल्लाह ने तौफ़ीक इस्तिताअत अल्लाह हमें देते हैं, हम अल्हम्दुलिल्लाह अपनी मदद आपके तहत, क्योंकि ज़ाहिर एक टीम हमारी पीछे चल रही होती है, हर हर आदमी, हर Social Activist के पीछे एक टीम होती है। तो नाज़रीन, मैं हुकूमत वक्त से भी अपील करूँगा कि हमें, हम जैसे Social Activist को सपोर्ट करें। लास्ट टाइम भी मेरी जो है, जो सूबाई एडमिनिस्ट्रेटर है मुर्तज़ा वहाब साहब से भी बात हुई थी, उनसे भी मैंने रिक्वेस्ट की थी सोशल अपना ओशन मॉल में कि जनाब आपके डोमेन में आता है जिन्ना हॉस्पिटल और सिविल हॉस्पिटल, वहाँ के बेशुमार पेशेंट हैं हमारे पास।
कि प्रॉब्लम ये होता है कि वहाँ की इंतज़ामिया उनसे कोऑपरेट नहीं कर रही होती। तो मेरी इस मामले में भी मेरी मैं अपील करता हूँ उनसे कि खुदारा इस चीज़ को देखें, हुकूमत वक्त जो जिनका ये डोमेन है वो देखें। यकीन माने कि जब मेरे पास केस आता है मैं हाथ सर पकड़ के बैठ जाता हूँ कि मैं किससे राब्ता करूँ। फिर यही होता है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने जो मेरे मीडिया के दोस्त हैं मैं उनका शुक्रगुज़ार हूँ कि मुझे उन्हीं को अप्रोच करना पड़ता है, वही फिर सारे मामलात अल्हम्दुलिल्लाह करके दे रहे होते हैं। हमारे पास कोई ऐसा भी आता है कि जी जल गया है, जिन्ना हॉस्पिटल है, सिविल हॉस्पिटल है, और मैं मतलब कितनों के मैं नाम लूँ। तो नाज़रीन मैं उनसे कहूँगा कि खुदारा जो ये आपको एक आप ऐसे ओहदे पे बैठे हुए हैं, आप उनसे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं, तो आप लोगों को मुस्तफ़ीद करें, ना कि उनकी हक तलफ़ी करें और उनको झटक दें। ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। मैं उम्मीद करूँगा कि आप हम हमारी सपोर्ट करेंगे और ताकि हम ये जो कॉज़ है, जो हम कॉज़ लेके चल रहे हैं, बहुत मुश्किल है, बहुत हर्डल्स आ जाते हैं इन, इन मामलात के अंदर, आप हमें बेहतर तरीके से सपोर्ट कर सकें, हम कॉज़ को आगे लेके चल सकें। बहुत शुक्रिया।